आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में इंस्टाग्राम ऐप ओपन नहीं हो रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो यहाँ पे इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करके नीचे आइए। नीचे आकर यहाँ पे ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है। हमारे फ़ोन में जैसे कि मैनेज ऐप्स आ रहा है तो आप इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। अब इसे ओपन करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए, नीचे आकर इंस्टाग्राम आएगा कुछ इस तरीके से। तो इंस्टाग्राम पे क्लिक करिए, उसके बाद ऐसा पेज आएगा। यहाँ पे आने का दूसरा तरीका है, इंस्टाग्राम के आइकन पे लोगों पे दो से तीन सेकंड प्रेस करके रखिए। उसके बाद ऐप इन्फो आएगा, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आकर ऐसा पेज आएगा। तो अब नीचे फोर से स्टॉप आएगा, इस पर क्लिक करिए, उसके बाद ओके करिए। तो ये करने के बाद ऊपर आएगा स्टोरेज या फिर आपके फ़ोन में स्टोरेज यूसेज आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद नीचे आएगा क्लियर डेटा या फिर क्लियर ऑल डेटा, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आएगा क्लियर ऑल डेटा, इस पर क्लिक करिए, उसके बाद ओके करिए। ये करने से कोई डेटा या फिर कुछ डिलीट नहीं होता है, बस आपका ये इंस्टाग्राम अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा। तो आपको अपना अकाउंट आईडी पासवर्ड डालकर फिर से लॉगिन करना पड़ेगा। तो ये करने के बाद बैक आ जाइए और यहाँ पे बैक आने के बाद अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करिए। ओपन करने के बाद ऊपर इंस्टाग्राम सर्च करिए, उसके बाद चेक करिए। अगर इंस्टाग्राम में कोई अपडेट आया है तो यहाँ से इसे अपडेट करिए। अपडेट करने के बाद फ़ोन को रीस्टार्ट करिए, यानी कि बंद करके चालू करिए। उसके बाद अब चेक करिए इंस्टाग्राम यहाँ पे ओपन हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।